हेलो स्टूडेंट्स, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है College Knowledge Chemistry Classes में। तो ये हम Chemical Kinetics का है ना वीडियो लेक्चर कंप्लीट करने वाले हैं, जिसमें आज हम देखेंगे अर्ध आयु काल के बारे में, हाफ लाइफ पीरियड होता क्या है ये हम समझने वाले हैं इस वीडियो लेक्चर में, ठीक। तो इसमें उसका डेफिनेशन देखेंगे और जीरो ऑर्डर, फर्स्ट ऑर्डर और सेकंड ऑर्डर के लिए हम यहाँ पर हाफ लाइफ पीरियड का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन कैलकुलेट करने वाले हैं, डिराइव करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं अर्ध आयु काल होता क्या चीज़ है। तो अर्ध आयु काल, हाफ लाइफ पीरियड क्या है, वह समय है, मतलब वो टाइम की बात कर रहा है जब अभिकारकों की सांद्रता प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है। तो जो अभिकारक है, जो रिएक्शंस हो रहा है, जैसे ए से बी हम रिएक्शंस कर रहे हैं, तो ए की सांद्रता जब आधी हो जाएगी रिएक्शन में ना, वही टाइम क्या कहलाता है आपका, अर्ध आयु काल <clears throat> कहलाता है। तो हाफ लाइफ पीरियड क्या है, अर्ध आयु काल वह समय है जब अभिकारकों की सांद्रता अपनी प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है। तो यह नॉर्मल एक डेफिनेशन आप लिख सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। अब हम देख लेते हैं हम क्या इसमें क्या क्या प्रूफ करने वाले हैं। जब हम जीरो ऑर्डर निकालेंगे है ना, जीरो ऑर्डर के लिए, फर्स्ट ऑर्डर के लिए और सेकंड ऑर्डर के लिए, तब हम क्या क्या प्रूफ करने वाले हैं समझते हैं। तो देखो, शून्य कोटि की अभिक्रिया मतलब जीरो ऑर्डर रिएक्शन में अर्ध आयु काल कितना, अर्ध आयु काल जिसको हम टी हाफ से डिनोट करेंगे इक्वेशन में, ठीक है। तो जीरो ऑर्डर रिएक्शंस के लिए अर्ध आयु काल क्या होता है, यहाँ पर है एक अभिकारक छूटा है ना, पॉइंट को लिख लेंगे, काल के बाद अभिकारक लिखेंगे, ठीक। तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन शून्य कोटि की अभिक्रिया में अर्ध आयु काल अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता के समानुपाती होता है। तो क्या होता है, जीरो ऑर्डर रिएक्शन में जो टी हाफ है आपका अर्ध आयु काल है, वो प्रारंभिक सांद्रता किसके, अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता के समानुपाती होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, ये हम प्रूफ करेंगे अभी आगे। सेकंड देखते हैं क्या प्रूफ करेंगे। प्रथम कोटि अभिक्रिया में फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में जो अर्धायु काल है वो अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर नहीं करता है। तो ये हम प्रूफ करने वाले हैं कि जब फर्स्ट ऑर्डर के लिए निकालेंगे हम टी हाफ या अर्धायु काल, तो हम देखेंगे वहां पर कि जो अर्धायु काल है, जो हाफ लाइफ पीरियड है, वो अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर नहीं करता। थर्ड देखेंगे द्वितीय कोटि की अभिक्रिया सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन में जो अर्धायु काल है वो अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता के इनिशियल कंसंट्रेशन के, प्रारंभिक सांद्रता मतलब इनिशियल कंसंट्रेशन के व्युत्क्रमानुपाती मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ये हम तीन स्टेटमेंट प्रूफ करने वाले हैं, एक एक करके प्रूफ करेंगे तो लास्ट में आप लोगों को ये बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं ये बता दूं कि आप लोगों को इसको समझने के लिए हम क्या करेंगे, डायरेक्टली हम जो रेट इक्वेशन हमने निकाला है, वेग समीकरण निकाला है, है ना, वेग स्थिरांक समीकरण जो निकाला है, जीरो ऑर्डर हो गया कि फर्स्ट ऑर्डर हो गया कि सेकंड ऑर्डर हो गया, उसको डायरेक्टली मैं यहाँ पे यूज करने वाला हूँ। तो अगर आपको चाहिए होगा कि डेरिवेशन कहाँ से आया ये, है ना, रेट कांस्टेंट का वैल्यू कहाँ से आया अलग अलग ऑर्डर ऑफ द रिएक्शंस के लिए, तो आपको सेपरेट वीडियो लेक्चर आप देख सकते हो, मेरे चैनल पे अपलोड हुआ है ना, zero order, first order, second order सबको देखेंगे तो आपको और आसानी से समझ में आएगा ये। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं और एक एक करके हम समझ लेते हैं, ठीक।
तो सबसे पहले देखते हैं, यदि अभिकारक की मान लेते हैं एक रिएक्शन है, ए से बी करके एक रिएक्शन है, ठीक है, जहाँ पे ए रिएक्टेंट है बी प्रोडक्ट है आपका। तो अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता कितना है, ए मोल पर लीटर, यहाँ पे लिखा है ए मोल पर लीटर है अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता है, ठीक है। और अर्धायु काल टी हाफ है, अर्धायु काल को क्या बोला यहाँ पे, टी हाफ से, और ये आगे बोल रहा है कि तो टी हाफ समय पर अभिकारक की सांद्रता कितनी हो जाएगी, हाफ हो जाएगी। तो टी हाफ समय पर, टी हाफ समय पर अभिकारक की सांद्रता क्या लिखेंगे हम, x is equal to A by put करने वाले हैं। तो जो भी हम मैथमेटिकल एक्सप्रेशन में भी रखेंगे, zero order, first order, second order, सभी में x की जगह क्या रखेंगे, ए बाई टू रखेंगे, क्योंकि ए हमारा इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है, ये हमारा प्रारंभिक सांद्रता है, तो उसको हाफ कर देंगे, वही तो होगा हमारा अर्ध आयु काल, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर जीरो ऑर्डर रिएक्शंस को, जीरो ऑर्डर रिएक्शन या फिर शून्य कोटि की अभिक्रिया जिसको बोलते हैं, इसके लिए हम देखेंगे अर्ध आयु काल कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। इसके लिए है जीरो ऑर्डर रिएक्शन। तो जीरो ऑर्डर रिएक्शंस के लिए मैंने आप जीरो ऑर्डर जो अभी रिएक्शन है उसका वीडियो लेक्चर देखेंगे, मेरे चैनल पे अपलोड है, तो उसमें हमने डायरेक्टली रेट इक्वेशन निकाला था, जिसको रेट इक्वेशन या फिर रेट कांस्टेंट इक्वेशन भी बोल सकते हैं, वेग स्थिरांक समीकरण भी बोलते हैं ना। तो हमने निकाला है x is equal to K T, क्या निकाला है, x is equal to K T निकाला है। तो उसी को आप क्या करेंगे, यहाँ पर डायरेक्टली हम यूज करने वाले हैं। हमने निकाला था x is equal to K T, ये एक्सप्रेशन हम लोगों ने निकाल चुके हैं। इसको मैं बोल रहा हूँ, इस, इसको अगर जानना है तो आपको देखना पड़ेगा जीरो ऑर्डर रिएक्शन वाला, ठीक है। तो डायरेक्टली हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं, क्या है हमारा ये वेग स्थिरांक समीकरण, वेग स्थिरांक समीकरण है ये जीरो ऑर्डर रिएक्शंस के लिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका के टी। तो मैंने क्या बोला है, अगर हमें टी हाफ निकालना है, क्या निकालना है, टी हाफ निकालना है, तो एक्स को हम क्या पुट करेंगे, एक्स को हम पुट करेंगे ए बाई टू। तो इस इक्वेशन में कर देते हैं, तो एक्स को ए बाई टू लिख दिए एक्स की जगह में, ये हो गया के जीरो लिख देते हैं क्योंकि जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, तो के जीरो दिखाने के लिए, और टी को क्या लिखेंगे हम, टी हाफ लिखेंगे क्योंकि हाफ लाइफ पीरियड की बात कर रहे हैं। यहाँ पे क्या है, समय था, टी भी क्या है, टाइम ही है, समय है, तब हाफ लाइफ कर रहे हैं तो टी हाफ लिख देंगे उसके जगह। तो T half is equal to लिख लेते हैं, तो मान लो A is equal to A by two का टू नीचे ले आया, के जीरो को हम यहाँ ले आते हैं ना, के जीरो हम बस बचाते हैं इधर, हम टी हाफ को बचाते हैं इधर, क्योंकि हमें टी हाफ का वैल्यू चाहिए, तो टी हाफ यहाँ पे लिख देते हैं, ये हो गया टी हाफ, तो ये हो गया हमारा फाइनल एक्सप्रेशन। अगर इसको और सिंपल इधर से लिखें तो T half is equal to क्या आया, A by two K naught. K zero यहाँ पे जीरो स्मॉल में है ना, नीचे में, बस दिखाने के लिए है कि जीरो ऑर्डर रिएक्शन से। के तो पता है आपको रेट कांस्टेंट है। तो देखो यहाँ पर अभी हम लोग, आप लोगों ने देखा कि टी हाफ जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, आपके प्रारंभिक सांद्रता के। इस इक्वेशन में देखेंगे ये क्या है हमारी, ये है हमारी प्रारंभिक सांद्रता, मैंने ऊपर में लिखा भी है प्रारंभिक सांद्रता या फिर इनिशियल कंसंट्रेशन। तो T half zero order reactions के लिए क्या हुआ, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हुआ किसके, प्रारंभिक सांद्रता के समानुपाती हुआ। देखो इसीलिए मैंने इस स्टेटमेंट में लिखा है, फर्स्ट वाला स्टेटमेंट देखेंगे आप इस वाले में, इसमें मैंने इसीलिए लिखा है कि प्रारंभिक सांद्रता के समानुपाती होता है। तो इस स्टेटमेंट को आप वहां पर लिख देंगे। तो ये वाला तो प्रूफ हमने कर दिया, जीरो ऑर्डर का हमने प्रूफ कर दिया, ठीक है। अब हम चलते हैं, अब कहाँ चल, अब जाएंगे अब second order reaction, sorry first order reaction में एक एक करके कैलकुलेट करेंगे तीनों को। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, इसमें थोड़ा ध्यान से दे, ध्यान देना है, इसमें एक एक करके स्टेप वाइज देखेंगे, है ना। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शंस के लिए आपको अगर पूछा जाए टी हाफ का वैल्यू कैलकुलेट करना है तो क्या लिखना है, सेम लिखना है, वेग स्थिरांक समीकरण भी लिखना है फर्स्ट ऑर्डर का हमें, वेग स्थिरांक समीकरण जिसको बोलेंगे रेट कांस्टेंट इक्वेशन, है ना, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, रेट कांस्टेंट इक्वेशन, जो हम लोगों ने डिराइव किया है अपने फर्स्ट ऑर्डर वाले वीडियो लेक्चर देख सकते हो आप, उसमें हमने डिराइव किया है, उसमें लिखा था मैंने k is equal to, हमने लिखा है 2.303 बाई टी है, अब आपका लॉग था, और a is equal A by A minus x, ये हम लोगों ने डिराइव किया हुआ है, उसको हम डायरेक्टली यहाँ पर यूज करने वाले हैं, ठीक। तो यहाँ पर क्या करेंगे, k को मान ले k और t एक तरफ रख दिए, अब बचा क्या 2.303, और लॉग को लॉग है और a by A minus x. अभी समझते हैं। अब हमें पता है जब हम टी हाफ, है ना, जब हम क्या करेंगे टी हाफ कैलकुलेट कर रहे हैं तो हमने क्या बोला है, एक्स को हम क्या पुट करेंगे, ए बाई टू करेंगे, तो यही इसी को मैं यूज करता हूँ। तो के हो गया रेट कांस्टेंट, नीचे में चाहेंगे तो वन लिख सकते हैं इसके, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है तो लिख देते हैं। क्या लिखेंगे, के वन, टी को क्या लिखने वाले हैं, one minute, first order reaction है तो के को क्या लिख सकते हैं, के वन, टी को लिखेंगे टी हाफ, इधर क्या है 2.303 लॉग ए की जगह हम क्या रखने वाले हैं, ए की जगह कुछ नहीं रखेंगे, एक्स की जगह रखेंगे ए बाई टू, एक्स की जगह क्या रखेंगे, ए बाई टू रखेंगे ना, तो आप इस चीज़ को भी याद रखेंगे। अब देखो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो अगर मैं इधर टी हाफ को बस बचाऊं इधर, है ना, टी हाफ को बस इधर रखूं तो एक मिनट आसानी से समझेंगे इसको बहुत। तो टी हाफ हो गया हमारा, अगर के को नीचे ले आता तो 2.303 के हो गया आपका लॉग ए तो ऊपर में ए है, नीचे को सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, नीचे को सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, अगर टू लिख दें तो टू ए माइनस ए होगा ये, है ना, जिस टाइप से सॉल्व करते हैं, जैसे कि ए बाई वन है, कुछ नहीं है तो और क्या है, माइनस ए बाई टू है, तो नीचे ए मल्टीप्लाई हो जाता है तो टू, और फिर टू इससे मल्टीप्लाई हो जाता है तो टू ए, और वन इससे मल्टीप्लाई हो जाता है तो माइनस ए, तो क्या बचेगा ए बाई टू। तो ओवरऑल क्या बचा ए बाई टू, उसको यहाँ पे लिखेंगे सीधा हम लोग, ठीक। तो अब देख लेते हैं, लिखते हैं इसको 2.303 बाई के लॉग ऊपर में बचा है आपका ए, इधर क्या बचा ए बाई टू, जब सॉल्व कर दिए तो ठीक। तो ए और ए तो कट गया, अब टू नीचे में है तो ऊपर चला जाएगा, तो क्या बचेगा two point three zero three K आपका के वन लिख सकते हैं ना, मैं बोला था के वन लिखेंगे जब फर्स्ट ऑर्डर की बात करते हैं तो। तो लॉग क्या बचा है, ऊपर में चला गया टू, ए और ए कट गया, नीचे में होने की वजह से टू कहाँ चला गया, ऊपर में चला गया। तो मैं बता दूँ लॉग टू का वैल्यू होता है point three zero one zero, ये डायरेक्टली गिवन वैल्यू है, ठीक है। तो ये हो गया two point three zero three K one rate constant को दिखा रहा है। यहाँ पर क्या लिखेंगे, लॉग टू का value point three zero one zero. जब हम इसको सॉल्व करते हैं, है ना, जब पूरा सॉल्व करते हैं तो क्या आता है हमारा zero point six nine three K one. तो के वन वन सिर्फ याद रखेंगे, बुक में के भी लिखा होगा, सिंपल के भी लिखा रहता है, तो आपको सेम चीज़ है, के वन में मात्र डिनोट करने के लिए कि फर्स्ट ऑर्डर के लिए, तो के भी लिखेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, ठीक। तो ओवरऑल टी हाफ क्या निकला देख लेते हैं, ये हमारा था टी हाफ सब, तो टी हाफ निकला फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शंस के लिए, T half is equal to zero point six nine three divided by K, तो ये हो गया हमारा टी हाफ। तो आप देख रहे हो यहाँ पर इस इक्वेशन में कहीं पर भी ए नहीं है, कहीं पर भी स्मॉल ए नहीं है। अब स्मॉल ए नहीं है मतलब प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर नहीं करता। कैसे, ये भी चीज देख लेते हैं कि 0.693 भी क्या है, कांस्टेंट ही है, एक वैल्यू मतलब कांस्टेंट है ये, अब के तो पहले से कांस्टेंट है, तो T half first order reactions का है ना प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर नहीं करता, क्योंकि इस एक्सप्रेशन में ए है ही नहीं। अगर स्मॉल ए होता तो प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर करता। तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शंस के लिए टी हाफ आपका है सीधा T half is equal to zero point six nine three by K, ये आपका फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शंस का टी हाफ हो गया, अर्धायु काल हो गया, ठीक है। तो जो सेकंड स्टेटमेंट था ना कि देखो यहाँ पर प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए, ये वाला स्टेटमेंट प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए सांद्रता पर निर्भर नहीं करता, ये भी क्या हो गया, प्रूफ हो गया। अब हम आते हैं सेकेंड ऑर्डर रिएक्शंस की बात करते हैं, ठीक है। अगला है हमारा सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन, बहुत आसान है ये भी, सेम फार्मूला यूज करेंगे, सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन, ठीक है। सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन को देख लेते हैं। तो इसके लिए भी मैं डायरेक्टली लिखूंगा वेग स्थिरांक समीकरण जो हम लोगों ने डिराइव किया हुआ है। सेकेंड ऑर्डर वाले वीडियो लेक्चर को देखें आप, सेकेंड ऑर्डर वेग स्थिरांक समीकरण, ठीक है, रेट रेट कांस्टेंट इक्वेशन। तो इसमें हम लोगों ने डिराइव किया था k is equal to one by T A minus X था और वन बाई ए, ये हम लोगों ने डिराइव किया हुआ है, ठीक है। फर्स्ट सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन वाले वीडियो लेक्चर में उसको देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे मैं टी को मल्टीप्लाई कर देता हूँ, मतलब टी को इधर ले आता हूँ और वन बाई के लिख देता हूँ, यहाँ पर के को इधर ले आया मैंने, ये लिखता हूँ one minus A minus X और माइनस वन बाई ए। अब हमें क्या करना है पता है, जब हम टी हाफ कैलकुलेट करेंगे तो हम क्या रखते हैं, x is equal to A by two रखते हैं। तो यहाँ पे इक्वेशन में रख देते हैं, ये इसको लिख देते हैं टी हाफ कैलकुलेट कर रहे हैं अब, वन बाई के तो के ही रहेगा, बस आप चाहेंगे तो के टू लिख सकते हैं, जैसे मैंने बोला था सेकेंड ऑर्डर है तो के टू लिख सकते हैं हम लोग, चाहे तो के टू लिख सकते हैं, ठीक है।
तो अब वन बाई एक्स की जगह क्या रखेंगे, ए बाई टू रखने वाले हैं और वन बाई ए रखने वाले हैं। क्लियर है यहाँ तक? अब हम देख लेते हैं सॉल्व कैसे करेंगे इसको। तो वन बाई आपका के टू है जो सेकेंड ऑर्डर रेट कांस्टेंट है बाहर है, और इसको जब सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, सेम जो ऊपर में मैंने किया था two A minus A by two, two A minus A by two minus one by A, ठीक है। तो सिंपल है ना, ये ए है और ए माइनस टू को सॉल्व करेंगे तो कैसे करेंगे, ए के नीचे कुछ नहीं मतलब वन है और ए बाई टू है, तो हम ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं नीचे का नीचे से, तो टू इंटू वन टू, उसके बाद ये इसका मल्टीप्लाई इसके साथ इसका मल्टीप्लाई, तो टू ए माइनस ए, तो क्या बचेगा ए बाई टू, ठीक। तो ए बाई टू को हम डायरेक्टली यहाँ पर लिख देंगे इक्वेशन में। तो वन बाई ये के टू हो गया और इधर क्या बचा नीचे में ए बाई टू बचा और इधर क्या है वन बाई ए आपका है, तो ए बाई टू है वो टू बाई ए हो जाएगी क्योंकि टू नीचे में है ना, तो के लिखते हैं के टू, ये हो गया A sorry two by A लिखेंगे इसको क्योंकि टू नीचे में है तो टू ऊपर चला जाएगा, तो ये हो गया two by A minus one by A. अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा के टू नीचे में ए है तो ए कॉमन आ जाएगा और टू माइनस वन, तो क्या हो गया ओवरऑल ये one by K two one upon A हो गया, टू माइनस वन वन तो वन अपॉन ए। तो फाइनल एक्सप्रेशन क्या हुआ टी हाफ का देख लेते हैं। तो टी हाफ ये सब क्या है, सब टी हाफ है ना, तो T half is equal to हमारा हो गया वन अपॉन ए के टू। तो के टू लिखें या फिर के लिखें, मैं पहले भी बोला हूँ टू यहाँ पर सिर्फ डिनोट कर रहे हैं हम लोग, है ना, के टू लिखा हूँ तो सेकेंड ऑर्डर रिएक्शंस के लिए, तो बुक में जरूरी नहीं है कि टू लिखा हो, के भी लिखा होता है। तो हम डायरेक्टली लिखें तो हम क्या लिखेंगे, T half is equal to one upon A K, जहाँ पर के क्या है second order rest rate constant है, ए क्या है आपका प्रारंभिक सांद्रता या फिर इनिशियल कंसंट्रेशन है, प्रारंभिक सांद्रता है किसका, अभिकारक का प्रारंभिक सांद्रता ना। तो आपका टी हाफ क्या हो गया, देखो टी हाफ ही इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू ए है, क्लियर है। टी हाफ क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, प्रारंभिक सांद्रता के, व्युत्क्रमानुपाती होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा है। अब स्टार्टिंग में देखेंगे तो द्वितीय कोटि की अभिक्रिया के लिए, अब देखो यहाँ पर द्वितीय कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयुकाल अभिकारक के प्रारंभिक सांद्रता के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो ये वाला स्टेटमेंट भी प्रूफ हो गया। तो हमने क्या किया इस वीडियो लेक्चर में, फर्स्ट सेकेंड और जीरो ऑर्डर रिएक्शंस के लिए आप रेट कांस्टेंट हमने कैलकुलेट कर दिया है। बहुत ही आसान से अच्छे से मैंने यहाँ पर बता दिया आपको कि आपको कैसे पुट करना है। तो आपको सिंपल है, आपको x की जगह ए बाई टू पुट कर देना है तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। और साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए रेट कांस्टेंट का इक्वेशन चाहे किसी भी ऑर्डर के लिए हो तो आप उसको भी एक बार डिराइव करके देखेंगे तो आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा हाफ लाइफ पीरियड होता क्या चीज़ है, कैसे डिराइव करते हैं, सबके लिए कौन कौन से एक्सप्रेशन आ रहा है, सब चीज़ है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें ताकि सब तक पहुँच जाए। ठीक।
चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए thank you.